3 letters are to be dropped in 5 letter boxes letters and letter box both are different what are the number of ways in which first all letters dropped no restriction तो first वाला क्या है अग अपनको पहला letter letter 1 वो 5 में से किसी भी box में जा सकता है B1 B2 B3 B4 and B5 इन में से किसी में जा सकता है तो उसके ways कितने हो गए 5 into अब letter 2 भी है अपने वाल रेस्टिक्शन नहीं है तो वो भी इन 5 में से किसी में जा सकता है तो 5 similarly letter 3 भी 5 में जा सकता है तो first का answer क्या गया 125 All letters are dropped Second वो क्या बोल रहा है No two letters can be dropped in same letter box तो पहले letter के box के लिए अपन वा कितनी चोईस है 5 choice है तो इन में से भी 5 C1 मतलब कोई से भी अपन चूज कर सकते है 5 में से एक letter box चूज कर लिए अपन ने 5 C1 और उसमें ड्रॉप कर दिया Second अब second के लिए अपन को पता है कि कोई भी दो letter एक में नहीं जाने चाहिए तो अगर B1 के अंदर को उसने डाल दिया तो उसके दूसरे वाले letter 2 के लिए कितनी choice बची चार तो उन चार में से अपन कोई सभी एक चूज कर लेंगे इन्टू ऐसा ही थड़ वाले कितनी choice बची थी तो 3 C1 तो यह कितना आएगा 5 इन्टू 4 इन्टू 3 विच इक्वल स्टू 5 इन्टू 4 20 233 इस 60 तो सेकेंड वाले का अंसर आ गया 60 तो इसमें अपन क्या करेंगे सबस्वेल है तो तो इसमें अपन क्या करेंगे सबस्वेल है total ways निकालते है letters drop करने के total ways क्या होंगे यही 5 इन्टू 5 इन्टू 5 which is equals to 125 there are 125 ways in which 3 letters can be dropped in 5 letter boxes और अपन निकालते है number of ways in which all 3 letters dropped in all 3 letters dropped in one box उसके कितने तरीके 5C1 only तो यह 5C1 कैसा है कोई से भी एक letter box कोई से भी 5 letter box में से अपनने एक चूज कर लिया और उसमें सारे के सारे लेटर लेटर्स अपनने drop कर दिये तो उसका यही 5C1 तरीका इसके value क्या होती है 5 so अब कैसे होगा number of ways in which all 3 letters cannot be dropped cannot 3 letters cannot be dropped in one letter boxes total ways minus in in इतने ways में से जहां पर सारे letter एक में ड्रॉप हो रहें तो number of ways in which all 3 letters dropped in one box तो कितना आएगा 125 minus 5 which is equals to 120 तो अपने answer क्या है first part का answer है all letters dropped in all letters dropped मतलब कोई restriction नहीं है 125 second is no 2 letters dropped in same letter box उसके 60 ways and all 3 letters cannot be dropped in same letter box मतलब यहां पर हो सकता है कि 2 एक में चले जाए और तो उस case में कितने हो गए 120